वेल्कम तो माई यूटूब चैनल आकिव इन्फो तो फ्रेंड्स आजकी स्विडियों में एनेस्पी स्कॉल्चिप पर बात करने वोले और बाइस तेस में अपने अप्लाई किया और बाइस तेस में अप्लाई करने के बाद आपका अभी आपको नियू रेजिस्टेशन अभी तक अपडेट नहीं हुआ है तो उसमें क्या करना चाहिए इसमें क्या अपने निव रेजिस्टेशन आप कर सकते हो कर सकते हो तो वह पूरी प्रोशेस आज की स्भी में फूल डिसकेस करने हो तो चले बिने की दिरीगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमार यहां पर भी सब क्लोज है जितने भी आप देखेंगे सब क्लोज है तो हम बात करें थे उसके उपर के आप अभी 22 तेसमे आपने फॉर्म तो अपलाई कर लिया नियू रजिस्टरिशन कर लिया लेकिन आप अभी जो भी आपका पेमेंट है वह आप तक रिसीव नहीं हुआ ह अभी तक आपके अपडेट हो रहे तो आप अपका अप्लाइ कर सकते हो नहीं कर सकते हो आपका प्ला धृटरिशन हो गया और आपका स्टेट नॉडल ऑफिसर डिस्टिक नॉडल ऑफिसर यह भी वेरिफाय हो गया तो स्टेट नॉडल ऑफिसर डिस्टिक नॉडल ऑफिसर वेरिफाय होने के बाद डायरेक आपका Merit List Generate होगा और आपका अगर अब तक Merit List Generate नहीं हुआ है तो आप उसको Scholarship Scheme को Apply कर सकते हो क्योंकि New Scholarship Scheme Open हो जाता है जब 2023-24 का तो उस Scholarship Scheme में आप Eligible होते है कि कैसा होता है कि अगर New जो भी प्रिवेज जो भी Scholarship Scheme है तो उसमें अपलाई किया है लेकिन उसमें अब तक आपका पेमेंट रिसीव नहीं हुआ है वो पेमेंट कुछ वजह से रुका हुआ है वह मैरेटली सब्सक्राइब नहीं हुए इसके लिए रुका हुआ है तो आप यह बहुत सारे मन में डाउट आते हैं कि हम 2023 को फॉर्म भ भड़िए और भरने के बाद है आपका पेमेंट है वह अभी जैसे मेरेटली जनरेट होती है तो मेरेटली जनरेट के होने के बाद आपको आपके आकाउंट में देखने के लिए मिलेंगा तो आप उसके बारे में टैंशन नहीं लीजए आपका जब 2023 24 का जब फॉर्म स्ट यूद कि लागास रचान को कि इंदानों, कर भी दित आ कि आ ज